कितना अजीब स्वभाव है इंसान का जो साथ ले जाना है उसे छोड़े जा रहा है और जो यहीं रह जाना है उसे जोड़े जा रहा है एक राजा ने एक दिन बड़ी ही अजीब इच्छा जाहिर की कि मेरे दर्बार में एक से बढ़कर एक अक्लमंद है एक मूर्ख भी होना चाहे जिसकी बातों को सुनकर सबका मनोरंजन हो राजा ने राज़े में प्रतियोगिता रखी एक मूर्ख मिल भी गया बहुत ही खास किस्म का ताज उस मूर्ख को पहनाया गया राजा रोज दर्बार में उस मूर्ख से कुछ सवाल पूछता और उसका जवाब सुनकर सारे दर्बारी खुब हस्ते ऐसे ही समय गुजरता गया और राजा पीमार पड़ गया राजे के सारे वैद्धे हार चुके थे राजा का बचना मुश्किल था राजा अपना अंतिम वक्त हंसकर गुजारना चाहते थे तो उन्हेंने उस मूर्ख को बुलाया और उससे कहा आज तक हम तुससे प्रश्न करते रहे और तू उत्तर देता रहा आज तू मुझसे प्रश्न कर मैं उत्तर दूँगा मूर्ख ने सवाल किया राजन आप मृत्यू के बाद कहां जाएंगे राजा ने जवाब दिया मेरे मालिक के पास उस परमात्मा के पास मूर्ख ने अगला सवाल किया राजन वहां आप कितने दिन रहेंगे राजा ने कहा हमेशा हमेशा के लिए मूर्ख ने फिर कहा फिर तो आपने वहां के लिए बहुत ही बहतरीन इंतिजाम किये होंगे जिससे आपको कभी तकलीफ न हो राजा ये सवाल सुनकर सोच में पड़ गया वो कुछ भी कहना पाया अब उस मुर्ख ने अपना ताज उतार कर राजा के सर पर रखते हुए कहा मुझे माफ करना राजन पर इस ताज के असली हगदार मुझ से जादा आप है जहां रहना ही नहीं है वहां इतना बड़ा राज्य और जहां हमेशा के लिए रहना है वहां के लिए कुछ भी नहीं कड़वा तो बहुत है पर यही सच है उड़ जाएंगे तस्वीर से रंगों की तरह हम वक्त की टहनी पे परिंदों की तरह हम ये बात हम सब जानते हैं पर फिर भी इस बात को एहसास करते हुए जीते नहीं तभी तो कहते हैं कितना अजीब स्वभाव है इंसान का जो लेकर जाना है उसे छोड़े जा रहा है और जो यहीं रह जाना है उसे जोड़े जा रहा है